नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपकी दोस्त कविता। Radha ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज हम छोले और आलू की टिक्की की चाट बनाएंगे। ये रेसिपी छोटे बड़े और बुजुर्ग सभी को ज़रूर पसंद आएगी। तो चलो रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
छोले बनाने के लिए काबुली चने को धोकर चार पाँच घंटे सोख होने रख दिया था। छोले हमारे अच्छे से फूल गए हैं। छोलों को उबालने के लिए कुकर में ढाई कटोरी पानी डालेंगे। पानी में उबाल आने पर भीगे हुए छोले कुकर में डालेंगे। छोले का पानी हमने हटा दिया था। छोले में नमक और एक फ्रेश तेज़पत्ता डालेंगे। एक कपड़े में एक एक छोटी बड़ी इलायची, एक इंच सिनेमन स्टिक, चार लौंग, दस बारह काली मिर्च और तीन चार सूखे आंवले के टुकड़े डालेंगे। यदि सूखा आंवला नहीं है तो इसकी जगह एक टीस्पून चाय पत्ती भी डाल सकते हैं। इसको डालने से छोलों में काला कलर आएगा। कपड़े की एक नोट बांधेंगे, इसे छोले में डालेंगे। कुकर में मीडियम फ्लेम पर पाँच विसिल लगाएंगे। कुकर के ठंडा होने पर कुकर को खोलकर छोले को चेक करेंगे। छोले हमारे अच्छे से गल गए हैं। मसाले हम हटा देंगे। छोले को छोंकने के लिए कुकर में एक बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल के मीडियम गर्म होने पर एक बड़ा बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। छः सात लहसुन की कलियाँ, एक इंच बारीक कटा अदरक डालेंगे। प्याज के डार्क ब्राउन होने पर एक एक टेबल स्पून लाल मिर्च, धनिया powder, half half teaspoon सौंठ पाउडर, काला नमक और रोस्टेड जीरा पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को अच्छे से भूनेंगे। मसालों से तेल अलग होने पर उबले हुए छोले डालेंगे। यदि छोले में और ग्रेवी करना चाहते हैं तो उबला हुआ पानी डाल सकते हैं। चार पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर छोले को उबालेंगे। बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे। हमारे छोले बनकर तैयार हैं। हरे धनिया की चटनी बनाने के लिए ग्राइंडिंग जार में हरा धनिया, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, अमचूर पाउडर, काला नमक, रेगुलर नमक और थोड़ा सा पानी डालेंगे। दो पिंच हींग डालेंगे। धनिया को ग्राइंड करेंगे। हमारी हरे धनिया की चटनी बनकर तैयार है। अब हम आलू की टिक्की बनाएंगे। यहाँ पर हमने चार उबले हुए आलू को छील कर लिया है। टिक्की बनाने के लिए हमेशा आलूओं को तीन चार घंटे पहले उबाल कर रख लें। आलू को ग्रेटर के मोटे साइड से ग्रेट करेंगे। सारे आलू हमने रेडी कर लिए हैं। अब इसमें हाफ टी स्पून रेगुलर नमक, हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून चाट मसाला, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर डालेंगे। आधा कटोरी चावल का आटा डालेंगे। यदि आपके पास चावल का आटा नहीं है तो इसकी जगह अरारोट या कॉर्न स्टार्च भी डाल सकते हैं। एक बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी डो हमारा ज़्यादा सॉफ्ट है, इसमें वन फोर्थ कटोरी चावल का आटा और डालेंगे। रोटी की तरह सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करेंगे। टिक्की का डो हमने रेडी कर लिया है। हथेली को ऑयल से चिकना करेंगे जिससे कि टिक्की का डो हथेली में चिपके ना। डो से मीडियम साइज की लोई तोड़ेंगे। लोई की एक बॉल बनाएंगे।
बॉल को दोनों हथेली के बीच में रखकर हल्के हाथों से दबाएंगे, किनारे से ऊंचा करेंगे और इसे एक टिक्की का रूप देंगे। एक टिक्की हमने बना ली है, दूसरी टिक्की आपको बनाकर दिखाते हैं। डो से लोई तोड़ेंगे और इसे गोल करेंगे। इस बॉल को दोनों हथेली के बीच में रखकर हल्के हाथों से दबाएंगे, किनारे से ऊंचा करेंगे। सारी टिक्कियाँ इसी तरह बनाकर तैयार करेंगे। तवे पर हमने पीनट ऑयल गर्म होने रख दिया था। मीडियम गर्म ऑयल में लो फ्लेम पर टिक्की डालेंगे। तेल हमारा गर्म है, टिक्कियाँ डालते समय ध्यान से डालें, हाथ जल भी सकता है। नीचे से ब्राउन होने पर टिक्की को पलटेंगे। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएं। टिक्कियों को हल्के हाथों से पलटेंगे। दोनों साइड से उलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें फ्राई करेंगे। टिक्कियाँ फ्राई हो चुकी हैं, इसे निकालेंगे। बाकी बची टिक्कियों को भी ठीक इसी तरह फ्राई करेंगे। नीचे से ब्राउन होने पर टिक्की को हल्के हाथों से पलटेंगे। दोनों साइड से उलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें फ्राई करेंगे। टिक्कियाँ फ्राई हो चुकी हैं, सारी टिक्कियाँ हमने बनाकर तैयार कर ली हैं। आधा कटोरी फ्रेश दही में थोड़ा सा पानी डालकर हमने फेंट लिया था। शुगर पाउडर डालकर दही को अच्छे से मिक्स करेंगे। टिक्की आपको सर्व करके दिखाते हैं। टिक्की को हल्के हाथों से तोड़कर प्लेट में रखेंगे। ऊपर से हरे धनिया की चटनी, इमली खजूर की चटनी और फेंटा हुआ दही डालेंगे। छोले की सब्जी डालेंगे। छोले कम ज़्यादा डाल सकते हैं। ऊपर से फेंटा हुआ दही, प्याज के लच्छे, इमली खजूर की चटनी और हरे धनिए की चटनी डालकर गर्मा गर्म सर्व करेंगे।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and bye bye.